हेलो एवरीवन, tastykitchenking में स्वागत है। तो यहाँ पे मैं सब्जी बना रही हूँ परवल का। आप डेली आप यूज़ कर सकते हैं इस तरह से, और थोड़ा सा आप ये ट्रिक अपनाएंगे तो सब्जी आपका बहुत टेस्टी भी बनेगा और देखने में अच्छा भी लगेगा। तो यहाँ पे मैं परवल को अच्छे से काट ली हूँ। पहले उसके दोनों साइड से निकाल करके इसे हल्का सा चाकू से इसे छील लिए हैं, ज़्यादा नहीं करेंगे। देन उसके बाद देखिए कि इस तरह से मैं कुछ नए तरह से इस तरह से काटी हूँ। आप चाहें तो किसी तरह से काट सकते हैं, अदरवाइज इसको भी फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे मैं काटने के बाद अब हम यहाँ पे क्या करेंगे ना, सारे पटल को अच्छे से काट ली हूँ। उसके बाद यहाँ पे अच्छे से तेल को गर्म कर लेंगे। जब अच्छे से तेल गर्म हो जाए तो यहाँ पे मैं पटल को पहले फ्राई करूँगी, ढक ढक करके अच्छे से इसे मैं पका लूँगी चार से पाँच मिनट के लिए, ताकि अच्छा सा रोस्ट हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा पटल अच्छे से भून चुका है। इस तरह से मैं भून लूँगी। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे ना कि इसको हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैं थाली में इसे निकाल रही हूँ। निकालने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसी तरह से आलू को मैं बड़ा-बड़ा काटी हूँ ताकि इसमें घुले ना सब्जी में। काट करके उसी तरह से हम इसको भी फ्राई कर लेंगे ढक करके दो से तीन मिनट के लिए। उसके बाद हम यहाँ पे क्या किए हैं ना कि प्याज को चॉप कर लिए हैं बारीक सा, क्योंकि भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो यहाँ पे मैं पहले प्याज को भून लूँगी। देन उसके बाद यहाँ पे मसाले का पेस्ट बना रही हूँ। यहाँ पे मैं टमाटर ली हूँ, सात से आठ यहाँ पे लहसुन की कलियाँ हैं, जिंजर का पेस्ट है और यहाँ पे एक मिर्ची है। अगर ज़्यादा आपको तीखा नहीं खाना तो अपने अनुसार यहाँ पे बनाएं। तो मैं इसका प्यूरी बना करके तैयार कर लूँगी, क्योंकि इसमें टमाटर और लहसुन वहसुन का है। तब तक यहाँ पे मेरा आलू भून चुका है। देख सकते हैं कितना अच्छा भून करके तैयार हुआ है। इसको हम थाली में निकाल लेंगे। देन उसके बाद उसी कढ़ाई में मैं यहाँ पे Oil डाली हूँ। यहाँ पे मैं जीरा है और तेज़पत्ता है, चार से पाँच यहाँ पे मिर्ची है, ज़्यादा स्पाइसी नहीं है। उसके बाद हम यहाँ पे क्या किया है ना कि चॉप किया हुआ प्याज को हम यहाँ पे डाल दिए हैं। अब इसको हम तीन से चार मिनट के लिए इसे भूनेंगे ताकि अच्छे से ये गोल्डन ब्राउन हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से भून लिए हैं। उसके बाद हम यहाँ पे क्या किए हैं ना कि मसाला के यहाँ पे प्यूरी बना करके तैयार कर लिए हैं। और किचन के ही मसाले हैं, यहाँ पे कोरिएंडर डाले हैं, ब्लैक पेपर है और Turmeric Powder है, जीरा पाउडर है और यहाँ पे sabji masala है। तो इन सारे सब्जियों को यहाँ पर डाल करके जो डेली यूज में सब्जियाँ बनाया जाता है वही सब्जी सब है यहाँ पे डाल करके यहाँ अच्छे से इसे घोल लेंगे। कलर के लिए यहाँ पे कश्मीरी मिर्च डाले हैं साथ में। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा यहाँ पे आमचूर पाउडर डाली हूँ, क्योंकि आमचूर पाउडर डालने से थोड़ा सा टेस्टी बनेगा। तो अब यहाँ पे मेरा प्याज भून चुका है। यहाँ पे मैं जीरा पाउडर डाली हूँ। अब इसको हम मस-, कढ़ाई में यहाँ पे देखिए यहाँ पे प्याज भून चुका है। इसी समय हम मसाले को ऐड कर देंगे और यहाँ पे हम अच्छे से भूनेंगे जब तक कि ये तेल ना छोड़े कढ़ाई में। तो यहाँ पे हम ढक ढक करके मसाले को मीडियम आंच पर ही भूनते रहेंगे, छोड़ेंगे नहीं क्योंकि जलने का डर है। तो यहाँ पे हम चलाते सारे सब्जियों को डालने के बाद इसमें देख सकते हैं कलर कितना अच्छा आया है।
रहें।
तो सब्जी भी अच्छा ही बनेगा इसका। इस तरह से अब हम भूनेंगे मस, मसाले को। तो मसाला यहाँ भून करके तैयार हो चुका है। अब इसमें हम जो पटल और आलू को हम फ्राई किए थे उसको हम ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद इसे कुछ देर के लिए इसे थोड़ा भूनेंगे नमक डाल करके, ताकि जो आलू है और पटल है दोनों में नमक अच्छे से मतलब ऑब्जर्व हो जाए। Then उसके बाद हम यहाँ पे क्या किए हैं ना कि यहाँ पे हम गर्म पानी डाले हैं, क्योंकि सब्जी जब भी बनाना चाहिए तो गर्म पानी डालने से सब्जी का टेस्ट अच्छा बनता है, तैयार होता है। तो आप जब भी सब्जी बनाएं तो गर्म पानी को ही उसमें ऐड करेंगे तो सब्जी अच्छा बनेगा। तो छोटी छोटी ट्रिक को फॉलो करने से टेस्टी बनता है। यहाँ पे मैं पानी डाल दी हूँ, आप अपने अनुसार पानी डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे कलर कितना इसका अच्छा आया है खुल करके। तो अब इसे मैं ढक करके पकाऊंगी अच्छे से। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैं पानी डाल दी हूँ, इसका कलर कितना अच्छा आया है फ्रेंड्स। तो फाइनली मेरा सब्जी यहाँ पर बन करके तैयार हो गया है। आप चाहें तो इसे पराठे के साथ या चावल के साथ आप किसी तरह से इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत खास टेस्टी और यम्मी बना हुआ है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए।